Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे joseph Addison के essay sir Roger at church के बारे में। Joseph Addison एक इंग्लिश एसेइस्ट, पोएट, प्लेराइट और पॉलिटिशियन थे। एडिसन अपने एसेस के लिए जाने जाते हैं। Sir Roger at church को एडिसन द्वारा 1711 में लिखा गया। ये एसे एक चर्चमैन Sir Roger के बारे में है कि वो मानव जाति के एक लवर थे और उसे सब प्यार करते हैं, लेकिन उनके कैरेक्टर का एक कॉमिक एस्पेक्ट है जिसके कारण लोग उन्हें रिस्पेक्ट करने के बजाय प्यार करते हैं। Sir Roger का character hospitality, humanity, love, helpfulness, disappointment, superstition, singularities, honesty और गुडनेस का बढ़िया मिक्सचर है। तो चलिए शुरू करते हैं। ऑथर अपने गांव में हर रविवार को बहुत खुश होते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ये पवित्र रविवार इकलौता ऐसा ह्यूमन इंस्टीट्यूशन है जो लोगों को सिविलाइज बना सकता है। अगर संडे नहीं होता तो गांव वाले जंगली और असभ्य बन जाते, क्योंकि संडे के दिन पूरा गांव और गांव के लोग फ्रेश और आनंदित दिखाई देते हैं। सब अपनी बेस्ट ड्रेसेस में होते हैं। हर कोई एक दूसरे से रोजमर्रा की प्रॉब्लम्स डिस्कस करते हैं। चर्च में पादरी उन्हें उनकी सोशल और स्पिरिचुअल ड्यूटी यानी कर्तव्य के बारे में बताते हैं और वे लोग साथ में भगवान से प्रार्थना करते हैं। तो इस तरह से उनमें मोरालिटी आती है जो उन्हें सभ्य बनाती है। ऑथर बताते हैं कि रविवार पिछले बाकी छह दिनों की धूल को, गंदगी को साफ कर देता है, फिजिकली भी और स्पिरिचुअली भी। क्योंकि रविवार को आप देखेंगे आज भी बहुत घरों में स्पेशल सफाई चलती होगी। हालांकि अब रहन-सहन बदल गया है तो उल्टे लोग इसे हॉलीडे मानकर लेट तक सोते हैं और कम काम करते हैं, लेकिन पहले के ज़माने में और ज़्यादातर गांव में आज भी लोग रविवार को ज़्यादा साफ सफाई करते हैं, नेल कटवाते हैं, बाल बनवाते हैं, नहा धोकर अच्छे कपड़े पहनते हैं। और अगर स्पिरिचुअली बात करें तो क्रिश्चियनिटी में हर रविवार लोग प्रेयर्स के लिए चर्च जाया करते हैं। अब एक अच्छा चर्चमैन होने के नाते Sir Roger ने चर्च को अंदर से सुंदर और अट्रैक्टिव बनाने के लिए होली बाइबल से कुछ कोटेशंस लिखवाई हैं, वो भी अपने पैसों से, और, और भी कई चीजें की इस चर्च को अच्छा बनाने के लिए।
वो बताते हैं कि जब वो यहाँ आए थे, इस गांव के लोग चर्च आने में बहुत इर्रेगुलर थे, तो लोगों को भगवान की प्रार्थना सिखाने के लिए Sir Roger ने उन सबको पूजा का आसन और प्रेयर बुक दी और एक सिंगिंग मास्टर को भी रखा जो गांव के लोगों को प्रेयर की सही ट्यून और रिदम सिखाए। और अब ये सब सीखने के बाद यहाँ के लोगों को भी गर्व है कि वे इतने अच्छे से प्रेयर कर पाते हैं और ऑथर ने इससे अच्छा चर्च पहले कभी नहीं देखा। Sir Roger पूरी भक्त मंडली के लैंडलॉर्ड हैं, जमींदार हैं और उन पर पूरे चर्च की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो रॉजर अपने रूल्स रेगुलेशन को लेकर काफी स्ट्रिक्ट हैं। वो प्रेयर के समय किसी को सोने नहीं देते। हालांकि ये अलग बात है कि कभी-कभी वो थोड़ी देर के लिए जरूर सो जाते हैं और फिर उठते ही अचानक खड़े होते हैं कि कोई सो तो नहीं रहा, और सोए हुए को उठाने के लिए या तो वो खुद जाएंगे या अपने सर्वेंट को भेजेंगे। कभी-कभी जब सारे लोग भजन गा चुके होंगे, वो अगले एक मिनट तक भजन खत्म होने के बावजूद गाते रहेंगे। कभी-कभी वो अपनी ही प्रार्थना से खुश होकर एक ही प्रेयर में तीन चार बार आमीन बोल देते हैं। तो कभी-कभी जब सारे लोग भगवान के सामने घुटने टेके रहते हैं, लेकिन रॉजर खड़े होकर लोगों की गिनती करते हैं कि कहीं कोई मिसिंग तो नहीं है। आखिरी दिन ऑथर बड़े सरप्राइज्ड थे जब Sir Roger ने ही एक आदमी जिसका नाम जोहान मैथ्यू था उसे कहा कि प्रेयर के समय लोगों को डिस्टर्ब ना करे, और ये जोहान बहुत आलसी इंसान था। तो Sir Roger का बिहेवियर बहुत अलग था। उनके कैरेक्टर में कोई ऐसी बुराई नहीं थी, और ऐसा इसलिए भी कि लोग जानते थे कि Sir Roger सबका भला ही सोचते हैं, वो दिल से सबका भला चाहते हैं और इसलिए उनकी बिहेवियर की जो स्ट्रेंजनेस थी इसे भी लोग पॉजिटिव ही मानते और उल्टे इसका लोगों पर गहरा प्रभाव हुआ। जैसे ही प्रेयर खत्म होती, कोई तब तक जाने की हिम्मत नहीं करता जब तक Sir Roger church से नहीं चले जाते। कभी-कभी वो अपनी सीट से उठकर लोगों के पास आते और उनसे उनकी माँ, परिवार या रिश्तेदारों के बारे में पूछते जो चर्च नहीं आए। तो ये एक तरह की हिडन इंसल्ट थी। एक बार एक पादरी ने ऑथर को बताया कि जब रिलीजियस प्रैक्टिस के समय एक लड़के ने Sir Roger को सही जवाब दिया तो उन्होंने उस लड़के को एनकरेज करने के लिए एक बाइबल और उसकी माँ के लिए मीट का एक टुकड़ा दिया।
Sir Roger क्लर्क की पोस्ट की सैलरी हर साल पाँच पाउंड से बढ़ाते हैं कि गांव के नौजवान चर्च सर्विस में एक्टिव रहे। अब आसपास के गांवों की बात होती है जो आपस में लड़ते रहते हैं और इसका परिणाम ये हो रहा है कि लोग चर्च में अपना इंटरेस्ट खो रहे हैं। हर कोई अपने आप को बेस्ट प्रूव करने में लगा है। जमींदार लोग चर्च नहीं जाते और व्यापारी खुलेआम उसकी निंदा करते हैं, जबकि ये बहुत हार्मफुल है क्योंकि प्रीस्ट हमेशा लोगों को लैंडलॉर्ड के खिलाफ कहते हैं और लैंडलॉर्ड्स इसका बदला व्यापारी से लेते हैं। वो चर्च नहीं आते, लैंडलॉर्ड्स गांव के लोगों को नास्तिक बनाते हैं, चर्च के लिए फंड देने से मना करते हैं, जबकि प्रीस्ट गांव वालों को हर संडे ये बताते हैं कि हर प्रेयर के बाद वो लैंडलॉर्ड से बेहतर इंसान बनते हैं। और अब इन सब का परिणाम ये हुआ कि लैंडलॉर्ड ने छह महीनों से ना तो पब्लिकली प्रेयर की ना ही प्राइवेट में। प्रीस्ट ने उसे धमकी दी है कि अगर वो अपना बिहेवियर नहीं सुधारते तो उसे पूरी धार्मिक सभा के सामने इसका भुगतान करना होगा। तो लैंडलॉर्ड और प्रीस्ट के बीच के ये झगड़े गांव में आम बात है और आम लोगों के लिए बहुत हानिकारक भी है। ये आम है कि साधारण लोग अमीरों से बहुत मोहित रहते हैं, आकर्षित रहते हैं और कभी-कभी पादरियों के लिए इन साधारण लोगों को कन्विंस करना बहुत मुश्किल हो जाता है कि कई लोग जो 500 पाउंड कमाते हैं चर्च या भगवान पर विश्वास नहीं रखते। यानी समझ रहे हो ना, अब जो सीधे और गरीब लोग हैं वो भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं कि हमारी स्थिति अच्छी हो, भगवान हमें दुख नहीं मिले, हमें ठीक से खाना मिल जाए। और जब इन गरीब लोगों को ये पता चले कि बहुत रिच लोग जो हैं वो भगवान को नहीं मानते, तो अगर भगवान ही सब कुछ करने वाले हैं तो उनकी स्थिति अच्छी कैसे, जो भगवान को मानते ही नहीं। तो फिर तो गरीब लोग भी यही सोचेंगे कि हम भी क्यों भगवान को माने। तो ये सारी चीजें सारे लोगों पर प्रभाव डालती है। तो अमीर और ज्ञानी लोगों को आपस में एक अच्छा रिलेशनशिप मेंटेन करना चाहिए, तभी चर्च के प्रवचन या उपदेश साधारण लोगों पर इफेक्टिव होंगे। और इस तरह से हमारा एसे खत्म हो जाता है। Thank you.